हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एजुकेशन के एट सिक्स और YT Education के इस प्लेटफॉर्म पे। चैनल पे नए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबा के, ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले जा सके। दोस्तों ये जो सीरीज चल रहा है, इस सीरीज में हम लोग डेली सुबह सात बजे लगभग पचास प्रश्नों के उत्तर देख रहे हैं, जो कि आपके Current Affiars हमसे संबंधित है, जो कि जनवरी से लेकर दिसंबर तक के वार्षिकांक घटनाओं के बारे में चर्चा किया जा रहा है। ये वीडियो आपके अड़सठवीं BPSC Exam से लेकर जी हाँ बिहार दरोगा की परीक्षा तक को कवर करता है। तो इस वीडियो को डेली देखें और अपने 50 प्रश्नों के उत्तर कमेंट सेक्शन में कमेंट किया करें, ताकि जो भी चीज़ें आपको पढ़ाई जा रही है वो आपको याद रह सके। और यहाँ पे एक छोटा सा अपडेट और देने जा रहे हैं। हम लोग एक फरवरी से एक नया टेस्ट सीरीज का बैच शुरू, शुरू करने जा रहे हैं, जिस टेस्ट सीरीज में आपको टॉपिक वाइज टेस्ट होगा, करंट अफेयर का टेस्ट होगा और दोस्तों स्टैटिक पार्ट का भी आपका यहाँ पे टेस्ट होगा। तीन टेस्ट होंगे जहाँ पे आपको लूसेंट के सब्जेक्टिव, लूसेंट का ऑब्जेक्टिव और एनसीईआरटी सार संग्रह का ऑब्जेक्टिव और पूर्वालोकन का ऑब्जेक्टिव और सब्जेक्टिव, साथ ही साथ दोस्तों एडुटेरिया का 5000 क्वेश्चन और करंट अफेयर का सीरीज ये कवर किया जाएगा। तो ये छह पुस्तकें हैं जिसको कि आपके बिहार दरोगा के लिए मैंने बुक लिस्ट किया है। तो आप भी इस टेस्ट सीरीज का हिस्सा बनिए और आप हमारे साथ जुड़ सकते हैं इस पेड ग्रुप में। तो आपको करना क्या है कि इस दिए गए नंबर पे आपको मात्र एक सौ निन्यानवे रुपये पेमेंट करना है और इसका स्क्रीनशॉट लेकर जी हाँ आप हमारे व्हाट्सएप नंबर पे शेयर कर दीजिए या इसी नंबर के व्हाट्सएप पे शेयर कर सकते हैं, जो कि आप लोगों तक यहाँ पे ये सारा का सारा जो डिटेल है वो दिया जा सके और आपको इस ग्रुप में ऐड किया जा सके। और साथ में हर एक संडे को आपको एक practice test, full mock test का शाम पाँच बजे कराया जाएगा। इनका टाइम टेबल का सारा डिटेल मैंने डिस्क्रिप्शन में भी लिख रखा है, या फिर आप हमारे टेलीग्राम पे जुड़िएगा तो वहां पे भी इसका जो है टाइम टेबल सारा दिख जाएगा। एक फरवरी से ये सीरीज सारी चीज़ शुरू हो रही है, तो आप लोग जल्दी से जल्दी ज़्यादा से ज़्यादा छात्र को जोड़ें और आप भी जुड़ें यहाँ पे, ताकि आपकी परीक्षा को और भी आसान हम बना सकें। क्योंकि तैयारी जो जीत की होती है ना, वो एक दिन में नहीं होती है, धीरे धीरे ईंट जोड़ते हैं तब जाके एक महल का निर्माण होता है। तो आपको अपना महल बनाना है, दरोगा बनना है, तो आज से ही इसकी शुरुआत की जा रही है। एक फरवरी से इसका बैच में ज्वाइन कीजिए जल्द से जल्द। चलिए अब शुरुआत करते हैं दोस्तों आज के इस वीडियो में, जहां पे हम देखेंगे 50 प्रश्नों की श्रृंखला और आप भी आंसर नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिएगा। तो पहला क्वेश्चन आपके सामने है कि फेसबुक, देखिए फेसबुक क्या है, तो सोशल मीडिया ऐप है।
और एक वेबसाइट भी है। तो अगर आपसे पूछेगा ना कि वेबसाइट है या ऐप है, तो ये दोनों ही है, ठीक है, वेबसाइट भी है और इसका एप्लीकेशन भी है। फेसबुक के जो मालिक हैं दोस्तों मार्क जुकरबर्ग हैं, ये ध्यान रखिएगा। और इन्होंने यहाँ पे अपडेट दिया है कि फेसबुक सोशल मीडिया कंपनी के शिकायत अधिकारी कौन है, तो याद रखिएगा Spoorthi Priya is the correct answer, note कर सकते हैं। सवाल नंबर चलते हैं दो पे, निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत है? तो देखिए चीनी का उत्पादन जो है महाराष्ट्र करता है, ये तो कथन बिल्कुल सही है और सर्वाधिक करता है, सबसे अधिक करता है। सर्वाधिक जूट का उत्पादन पश्चिम बंगाल करता है, ये भी कथन सत्य है। सर्वाधिक ज्वार का उत्पादन जो है महाराष्ट्र करता है, ये भी याद रखिएगा। और सर्वाधिक दूध का उत्पादन उत्तर प्रदेश करता है, ये भी याद रखिएगा। तो ये इसमें से कोई आपका जो है गलत नहीं है, तो ये ध्यान रखिएगा, इनमें से कोई नहीं, ऑप्शन नंबर ई के साथ जा सकते हैं आप। तो जो भी छात्र यहाँ पे बिहार दरोगा की तैयारी कर रहे हैं ना, तो उनमें यहाँ पे ऑप्शन नंबर ई नहीं दिया जाएगा, लेकिन बिहार BPSC में ऑप्शन नंबर ई रहेगा। तो मैंने इसको चारों को यहाँ पे बता दिया, तो इस बात का ध्यान रखिएगा। एक सवाल आपसे अब यहाँ पे पूछेंगे कि देखिए पश्चिम बंगाल में एक नए गवर्नर बने हैं, उन गवर्नर का नाम बताइए। पश्चिम बंगाल के गवर्नर का नाम आप हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताइएगा। सवाल नंबर चलते हैं चौहत्तर तेईस तीन पे, सॉरी चौहत्तरवां गणतंत्र दिवस 2023 समारोह के मुख्य अतिथि कौन है? देखिए 2023 यानी कि परसों जो है दोस्तों ध्यान रखिएगा चौहत्तरवां हमारा जो है गणतंत्र दिवस मन रहा है। जी हाँ, और आपको बता दें कि इस मौके पे, गणतंत्र दिवस के मौके पे राजधानी दिल्ली में लाल किले के झंडा फहराया जाता है और राष्ट्रपति भवन से लेकर इंडिया गेट तक कर्तव्य पथ बेहद भव्य और आकर्षक परेड से बताया भी जाता है। तो इस बार जो हमारे अतिथि हैं वो कौन है भाई? तो मिस्र के, जी हाँ, मिस्र के राष्ट्रपति हैं, नॉट प्रधानमंत्री। यहाँ पे प्रधानमंत्री लिख दिया गया है, गलत उत्तर हो जाएगा। जी हाँ, ये मिस्र के राष्ट्रपति हैं। ये तो मिस्र के राष्ट्रपति कौन है? तो लिख लीजिएगा अब्देल फतह अल सीसी। जी हाँ, Abdel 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 Fattah Fattah Sisi, याद रखेंगे क्या नाम है इनका, अब्देल फतह सीसी। तो ये हैं राष्ट्रपति मिस्र के और ये आ रहे हैं हमारे देश, जी हाँ, 2023 26 जनवरी को। सवाल नंबर चलते हैं दोस्तों चार पे आंसर कर लेंगे। हाल ही में यूएनडीपी द्वारा जारी मानव विकास सूचकांक 2021 में भारत किस स्थान पर रहा? बिल्कुल आंसर कीजिएगा दोस्तों, एक 2021 में मानव सूचकांक में भारत जो है 132 पावदान पे रहा। यूएनडीपी दोस्तों जारी करता है यहाँ पे मानव विकास सूचकांक जो कि 2021 में भारत के स्थान 132वां रहा, याद रखेंगे। और ये जो है एच डी आई है ना, ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स के जरिए पॉइंट सिक्स थ्री थ्री, ठीक है, रखा गया इसका स्कोर, जो कि 2020-21 का आंकड़ा अगर देखिएगा तो यहाँ पे सूचकांक जो है 131 था भारत का, ठीक है। तो ये यहाँ पे क्वेश्चन बनता है आपका। लेकिन आपसे मैं एक सवाल पूछूंगा कि मानव विकास सूचकांक में पहले पावदान पे कौन है, ठीक है, पहले पावदान पे कौन है अभी, तो आपको यहाँ पे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताना है। This is your task. सवाल नंबर चलते पांच पे, राष्ट्रीय स्वच्छ गंगा और सहकार भारतीय मिशन द्वारा विशाल किसान सम्मेलन कार्यशाला किस राज्य में आयोजित किया जा रहा है? बिल्कुल याद रखेंगे दोस्तों, यहाँ पे राष्ट्रीय स्वच्छ गंगा और सहकार भारतीय मिशन द्वारा विशाल किसान सम्मेलन कार्यशाला, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा। और ये जो है उत्तर प्रदेश में, जी हाँ, बुंदेलखंड में किया जा रहा है। तो बी उत्तर कर सकते हैं यहाँ पे। सवाल नंबर छह पे चलते हैं, इनमें से कौन सा असुमेलित है, यानी कि गलत है? तो आंसर कर लीजिएगा दोस्तों, सेशल्स विक्टोरिया से संबंधित है, मेडागास्कर एंटानोरियो से संबंधित है, इनकी कैपिटल सिटीज हैं दोस्तों। पर इरिट्रिया जो है, इरिट्रिया है ना, इरिट्रिया, एरुटेरिया मत बोल दीजिएगा, इरिटीरिया जो है दोस्तों ये इटावा सिटी नहीं होगा, याद रखेंगे ये अस्मारा होगा, जी हाँ अस्मारा। और कोलंबिया से संबंधित है दोस्तों बोगोटा। सवाल नंबर चलते हैं सात पे, आंसर करेंगे, ओलंपिक में हिस्सा लेने वाली पहली ट्रांसजेंडर महिला कौन है? बिल्कुल याद रखेंगे, इनका नाम है Lauren Hubbard, is the right answer. और ये लॉरेन हबर्ड किस देश से संबंधित हैं? तो याद रखेंगे दोस्तों ये है संबंधित न्यूजीलैंड से। और अभी हाल ही में जो टोक्यो में ओलंपिक हुआ था, है ना, टोक्यो ओलंपिक, है ना, टोक्यो ओलंपिक, और टोक्यो ओलंपिक में 43 वर्षीय ये वेट लिफ्टर हैं, ठीक है, जहाँ पे इन्होंने पहली महिला, है ना, पहली महिला ट्रांसजेंडर एथलीट बनी है ये लॉरेन हबर्ड, न्यूजीलैंड से आती हैं। सवाल नंबर चलते हैं दोस्तों आठ पे, आंसर करेंगे, एशिया कप 2022 में कौन सी टीम सुपर फोर स्टेज के लिए क्वालिफाई करने वाली पहली टीम बनी? अफगानिस्तान उत्तर कर लीजिएगा, B is the correct answer. Asia cup में सुपर फोर में जाने वाला ये पहला एशियाई टीम भी है, आंसर बी कर लीजिएगा दोस्तों। अफगानिस्तान यह की राजधानी कहाँ होती है? तो काबुल होती है, याद रखेंगे। चलिए आंसर हम यहाँ पे बी करते हैं। सवाल नंबर चलते हैं नौ पे, समृद्धि कर माफ योजना किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश में शुरू हुआ?
आंसर कीजिएगा दोस्तों A, Delhi is the correct answer. Delhi नगर निगम का चुनाव हुआ दोस्तों, जिसको देखते हुए दिवाली और उसके तोहफे को यहाँ पे उपराज्यपाल हैं दोस्तों, याद रखिएगा कौन है उपराज्यपाल, क्योंकि यहाँ पे लेफ्टिनेंट गवर्नर होते हैं, क्योंकि ये ये एक यूनियन टेरिटरी है जो कि है इस बार विनय सक्सेना, याद रखेंगे दोस्तों विनय सक्सेना, जिन्होंने दिल्ली के लिए, दिल्ली केंद्र शासित प्रदेश के लिए समृद्धि कर माफ योजना की शुरुआत की है। ठीक है, अब यहाँ पे ध्यान रखिएगा ये वन टाइम माफी योजना है, जहाँ पे strengthening and augmentation of the municipal revenue for infrastructure development, जो कि दिल्ली के द्वारा ये मंगलवार को शुरू किया गया था 2022-23 के लिए दिल्ली। सवाल नंबर चलते हैं 10 पे, हॉकी इंडिया के नए अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? Dilip Tirkey is the correct answer. Note कर सकते हैं दोस्तों, दिलीप तिर्की हैं ये, और ये एच आई यानी कि हॉकी इंडिया के लिए नए अध्यक्ष के रूप में इनको चुना गया है पुरुष वर्ग के लिए, ध्यान रखिएगा। हाल ही में खारची उत्सव 2022 किस राज्य का या केंद्र राज्य में मनाया गया? बिल्कुल याद रखेंगे दोस्तों, खारची जो है उत्सव मनाया गया त्रिपुरा में, याद रखेंगे Tripura is the correct answer. चलिए आप हमें त्रिपुरा के जो है सीएम का नाम बताएंगे कमेंट सेक्शन में, and the governor also comment section में आपको कमेंट करना है। सवाल नंबर 12 पे चलते हैं। देश में 90वीं इंटरपोल महासभा की मेजबानी किसने की? बिल्कुल याद रखेंगे दोस्तों, इंडिया ने किया था ये काम। जी हाँ, देश में भारत अंतर्राष्ट्रीय आपराधिक पुलिस संगठन इंटरपोल में, है ना, इंटरपोल याद रखेंगे, इंटरपोल ये क्वेश्चन आ चुका है एग्जाम में, इसका फुल फॉर्म भी पूछता है, इंटरनेशनल पुलिस इसका फुल फॉर्म होता है, जो कि 90वीं महासभा हुई है यहाँ पे, क्या 90वीं महासभा की बैठक हुई है ये, तो ये भी इंपॉर्टेंट है यहाँ से। यह महासभा कब चला था? तो 18 से लेकर यह 21 अक्टूबर के बीच ये महासभा हुआ था। कहाँ हुआ था? तो ये महासभा जो हुआ था वो दिल्ली में हुआ था। जी हाँ, और महासभा इंटरपोल सर्वोच्च शासी निकाय है, यानी कि ऑन इंटरनेशनल लेवल पे, जिसमें कि कुल एक सौ पंचानवे सदस्य देश हैं। अब यहाँ से ये सारे टॉपिक इंपॉर्टेंट है। नब्बेवां बैठक था ये महासभा का, 18 से 21 अक्टूबर तक हुआ था, दिल्ली में हुआ था, और इसमें कुल एक सौ पंचानवे देश प्रतिनिधित्व में शामिल थे। तो याद रखिएगा India is the correct answer. सवाल नंबर 13 पे चलते हैं। संयुक्त राज्य अमेरिका के किस शहर ने 2023 में दीपावली पर स्कूल हॉलिडे की घोषणा की है? बिल्कुल दोस्तों, दीपावली के अवसर पे अमेरिका का यह है न्यूयॉर्क सिटी, नोट कर लीजिएगा, जहां पर अब 2023 दीपावली में यहाँ पे छुट्टियां होंगी, और महत्वपूर्ण निर्णय है ये यहाँ पे।
वैसे अमेरिका का जो है कैपिटल सिटी वॉशिंगटन डीसी होता है, याद रखेंगे वॉशिंगटन डीसी होता है, ठीक है। और यहाँ के अभी जो राष्ट्रपति हैं वो हैं जो बाइडेन। सवाल नंबर चलते हैं चौदह पे। हाल ही में सैफ महिला है, सेफ महिला है, है ना, चैंपियनशिप 2022 का खिताब किसने जीता है? जी हाँ, ये है देश के बांग्लादेश से हैं। D is the correct answer. सवाल नंबर चलते हैं पंद्रह पे। सर्वाधिक वनावरण प्रतिशत वाला राज्य अवरोही क्रम में बताएं। सर्वाधिक वनावरण की अगर बात की जाए तो सबसे पहले हम बात करेंगे वनावरण इन प्रतिशत, है ना, ध्यान रखेंगे मिजोरम, अरुणाचल प्रदेश और Meghalaya is the correct answer. ठीक है, तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे कर सकते हैं। सवाल देखिए, कुछ भौगोलिक क्षेत्रों के बारे में बात करें तो मिजोरम में जो है ना, लिख लीजिए यहाँ पे आप लोग का डाटा काम आएगा, 84.53% है यहाँ पे वन आवरण। ठीक है, फिर अरुणाचल प्रदेश की बात करेंगे यहाँ पे हम दोस्तों, तो यहाँ पे 79.33 परसेंटेज है। और फिर अगर मेघालय की बात करेंगे तो यहाँ पे छिहत्तर दशमलव जीरो जीरो प्रतिशत है। तो ये तीनों है दोस्तों यहाँ पे। इसके बाद मणिपुर है, इसके बाद मणिपुर है, मणिपुर और नागालैंड। ठीक है, सर्वाधिक वनावरण प्रतिशत वाला राज्य जो कि अवरोही क्रम में है, मतलब बढ़ते से घटते क्रम की ओर होता है। सवाल नंबर चलते हैं सोलह पे दोस्तों, आंसर करेंगे। सांस सामाजिक जागरूकता अभियान किस राज्य सरकार के द्वारा शुरू किया गया? बिल्कुल याद रखेंगे दोस्तों, इसको कहते हैं, इसका फुल फॉर्म देखिए पूछेगा सांस का, तो बताइएगा क्या बताइएगा यहाँ पे, social awareness action to the neutralise pneumonia successful. ठीक है, यहाँ पे to the neutralise pneumonia successful. ठीक है, तो ये इसका फुल फॉर्म होता है सांस एक सामाजिक जागरूकता अभियान, जो कि सरकार यहाँ पर किसने शुरू किया, तो कर्नाटक की सरकार ने शुरू किया है 2022 में। ठीक है, याद रखेंगे। और मध्य प्रदेश में स्वास्थ्य विभाग ने 5 फरवरी 2021 को ये अभियान की शुरुआत कर चुका है। तो पूछेगा तो एमपी का भी बता दीजिएगा, ये 5 फरवरी 2021 में ही इसकी शुरुआत हो चुकी थी। सवाल नंबर चलते हैं दोस्तों 17 पे आंसर करेंगे। किस राज्य ने सबसे अधिक प्रदूषण वाले फैलाने वाले औद्योगिक इकाइयों को सूचीबद्ध किया है? Jharkhand is the correct answer, note कर लीजिएगा। सवाल नंबर चलते हैं 18 पे। नैस्कॉम, देखिए नैस्कॉम की पहली महिला अध्यक्ष कौन बनी है?
बिल्कुल याद रखेंगे दोस्तों, ये है रेखा रेखा एम मेनन। ठीक है, तो आंसर नंबर ई कर लीजिएगा यहाँ पर। सवाल नंबर चलते हैं दोस्तों 19 पे। भारत ने किस देश के साथ वैक्सीन एक्शन प्रोग्राम को वर्ष 2027 तक बढ़ा दिया है? USA is the correct answer, note कर सकते हैं। जी हाँ, आंसर कर लीजिएगा, USA is the correct answer. Twitter social media की शिकायत अधिकारी कौन है? यह है Vinay Prakash, A is the correct answer. हाल ही में तरुण बजाज के स्थान पर भारत के नए राजस्व सचिव कौन बने हैं? Sanjay Malhotra is the correct answer. सवाल नंबर चलते हैं 22 पे। प्रो लीग 2022-23 के लिए भारतीय हॉकी टीम का कप्तान किसे नियुक्त किया गया है? यह है हरमनप्रीत सिंह, याद रखेंगे दोस्तों यहाँ पे, और आंसर कर लीजिएगा A is the correct answer. सवाल नंबर चलते हैं 23 पे। निम्नलिखित में से सुमेलित नहीं है। महोत्सव है यानी कि त्योहार है और उससे संबंधित राज्य हैं, तो कौन सा कथन यहाँ पे गलत है? तो बिल्कुल यहाँ पे ध्यान रखिएगा, उगादी त्योहार जो है दोस्तों यहाँ पे बिल्कुल कर्नाटक से संबंधित है, याद रखेंगे। ठीक है, मांडू महोत्सव मध्य प्रदेश से संबंधित है और लाई हराओबा जो कि त्रिपुरा से संबंधित है और दोस्तों लोसांग त्योहार जो कि सिक्किम से संबंधित है। तो उगादी त्योहार किस राज्य से संबंधित है? कर्नाटका से। तो याद रखेंगे यहाँ के कर्नाटका के नए सीएम का नाम हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके आप बताएंगे। तो ऑप्शन नंबर ई यहाँ पे कर लीजिएगा, इनमें से कोई नहीं। ठीक है, सवाल नंबर चलते हैं दोस्तों 24 पे। न्यायमूर्ति डी वाई चंद्रचूड़ भारत के कौन से क्रम के मुख्य न्यायाधीश बने हैं? तो बिल्कुल ये 50वें न्यायाधीश बने हैं दोस्तों, याद रखिएगा। जी हाँ, इनका नाम है धनंजय यशवंत चंद्रचूड़। इनका जन्म 1959 में हुआ है दोस्तों और भारत के मुख्य न्यायाधीश हैं। 9 नवंबर 9 नवंबर सन 2022 को यह नियुक्त किया गया है 50वें, ठीक है, भारत के नए न्यायमूर्ति के रूप में, जो कि सर्वोच्च न्यायालय में बैठेंगे। सवाल नंबर चलते हैं दोस्तों 25 पे आंसर करेंगे। आसानी तूफान की उत्पत्ति बंगाल की खाड़ी से, जी हाँ, किसके नामकरण, किसने नामकरण किया इसका? आसानी का नामकरण जो है दोस्तों श्रीलंका ने किया है। D is the correct answer. सवाल नंबर 26 पे चलते हैं, आंसर करेंगे। सार्वभौमिक सार्वभौमिक स्वास्थ्य बीमा योजना किस राज्य ने शुरू किया है?
नागालैंड की सरकार, C is the correct answer, जो कि मुख्यमंत्री हैं यहाँ पे, जी हाँ नोट कर लीजिएगा, नागालैंड के मुख्यमंत्री ने सार्वभौमिक स्वास्थ्य बीमा योजना की शुरुआत की है, ये आप नोट कर सकते हैं। बिल्कुल, चलिए ठीक है, आप हमें यहाँ पे कैपिटल सिटी ऑफ नागालैंड जरूर बताइएगा, ठीक है। सवाल नंबर चलते हैं दोस्तों 27 पे, कौन सुमेलन गलत है? यहाँ पे खनिज दिया गया है और उसके सर्वाधिक उत्पादित राज्यों के नाम दिए गए हैं, तो बिल्कुल यहाँ पे ध्यान रखेंगे। तांबा जो है मध्य प्रदेश में, चांदी राजस्थान में, बॉक्साइट उड़ीसा में, प्राकृतिक गैस असम में, सभी सही है, इसलिए कोई गलत नहीं है, इसलिए ऑप्शन नंबर ई कीजिएगा, इनमें से कोई नहीं। सवाल नंबर 28 पे चलते हैं। विश्व कुश्ती चैंपियनशिप में 4 पदक जीतने वाले पहले भारतीय खिलाड़ी कौन बन गए हैं? Bajrang Punia is the correct answer. और आर्कटिक भेड़िया की क्लोनिंग माया जो है यहाँ पे दोस्तों, ओके ठीक है, बजरंग पुनिया। सवाल नंबर चलते हैं दोस्तों क्वेश्चन नंबर 29 पे। हाल ही में चंडीगढ़ हवाई अड्डे का नाम बदलकर स्वतंत्र सेनानी के नाम पर रखा गया है। बिल्कुल डी भगत सिंह के नाम पे रखा गया है दोस्तों, और इनकी 115वीं जयंती के अवसर पर, जी हाँ, आ, इसका नाम बदलकर रखा गया है दोस्तों भगत सिंह इंटरनेशनल एयरपोर्ट, ठीक है, याद रखिएगा। चंडीगढ़ की राजधानी कहाँ है? तो चंडीगढ़ खुद ही है, एक यूनियन यूनियन टेरिटरी है, ठीक है। और यहाँ पे दोस्तों लेफ्टिनेंट गवर्नर कौन है, आप हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके अभी बताइए। सवाल नंबर 30 पे चलते हैं। संसद टीवी के नए सीईओ कौन बने हैं? Utpal Kumar Singh, D is the correct answer, D is the correct answer. सवाल नंबर चलते हैं दोस्तों 31 पे, आंसर करेंगे। वर्तमान समय में एयर इंडिया के सीईओ कौन है? बिल्कुल याद रखेंगे दोस्तों, यहाँ पर है ये Campbell Wilson is the correct answer. Campbell, Campbell, जी हाँ, Wilson is the correct answer, option number E. सवाल नंबर चलते हैं 32 पे। किस राज्य ने आयुष्मान उत्कृष्ट पुरस्कार 2022 जीता है? Uttar Pradesh is the correct answer, note कर सकते हैं दोस्तों यहाँ पे। और दिल्ली में आयोजित हुआ था ये, ये पहली चीज़ तो, सॉरी माफ़ करेंगे, उत्तर प्रदेश में आयोजित हुआ था ये। यूपी में विभिन्न स्वास्थ्य सुविधाओं को जोड़ने और स्वास्थ्य सेवाओं में सर्वाधिक सुधार करने वाला राज्य बन गया है यूपी, है ना। और ये जो पुरस्कार आयोजित किया गया था वो दिल्ली में किया गया था, ये आपको याद रखना है। आरोग्य मंथन कार्यक्रम के दौरान यूपी को आयुष्मान उत्कृष्ट पुरस्कार से सम्मानित किया गया। आरोग्य, ये लिख लीजिएगा, आरोग्य मंथन कार्यक्रम।
ठीक है, सवाल नंबर चलते हैं दोस्तों तैंतीस पे आंसर करेंगे। न्यूजीलैंड की पहली भारतीय मूल की मंत्री कौन बनी है? Priyanka Radhakrishnan, C is the correct answer. सवाल नंबर चौंतीस, निसर्ग तूफान का नामकरण किस देश ने किया है? बिल्कुल Bangladesh is the correct answer, note कर सकते हैं। इस शब्द का मतलब होता है ब्रह्मांड। जी हाँ, और चक्रवातों के नाम देने सबसे पहले जो है अटलांटिक सागर के आसपास के देशों ने किया था 1953 में। ठीक है, तो ये ध्यान रखिएगा। और दूसरी चीज़ है कि कोई भी तूफान आए उसके पड़ोसी मुल्क जो होते हैं वही उस तूफान का नामकरण करते हैं और इसकी शुरुआत जी हाँ 1953 में हो चुकी है। सवाल नंबर चलते हैं 35 पे। महिला समानता दिवस प्रतिवर्ष कब मनाया जाता है? It's a सी 26 August is the right answer. सवाल नंबर 36 पे चलते हैं। निम्नलिखित में से किस तूफान की उत्पत्ति बंगाल की खाड़ी से हुई है? बिल्कुल याद रखेंगे दोस्तों, जवाद, आसानी, बुरेवी और निवार, ये सभी के सभी जो है बंगाल की खाड़ी से उत्पन्न हुए तूफान हैं, इसलिए ऑल ऑफ एबव। सवाल नंबर चलते हैं दोस्तों सैंतीस पे। अंतरिक्ष गतिविधि की निगरानी के लिए भारत की पहली वेधशाला किस राज्य में स्थापित की गई है? Uttarakhand is the correct answer. Pushkar Singh Dhami यहाँ के क्या है? पुष्कर सिंह धामी, पुष्कर सिंह धामी यहाँ के क्या है? तो भाई मुख्यमंत्री हैं। और दोस्तों यहाँ पे गवर्नर कौन है? जी हाँ, चलिए आप हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताएं। सवाल नंबर अड़तीस, हाल ही में किस सुंदरी ने मिस इंडिया यूएस 2022 का खिताब जीता? बिल्कुल याद रखेंगे आर्या वा, Walvekar is the correct answer. सवाल नंबर चलते हैं उनचालीस पे। वरिष्ठ नागरिकों के लिए भारत का पहला मैत्री स्टार्टअप को किसने लॉन्च किया है? Ratan Tata is the correct answer. Ratan Tata is the correct answer. E option के साथ जाइएगा यहाँ पे। सवाल नंबर चलते हैं चालीस पे। और यूएसए राष्ट्रपति चुनाव लड़ने वाली प्रथम हिंदू महिला? Tulsi Gabbard, Tulsi Gabbard, C is the correct answer. सवाल नंबर चलते हैं इकतालीस पे। कौन सा कथन सही नहीं है? देखिए ये जो single use plastic by bank योजना हिमाचल प्रदेश की थी, मिशन लाइफ योजना गुजरात की थी और चिराग योजना हरियाणा की थी और नारी को नमन योजना अरुणाचल प्रदेश लिखा गया है, जो कि ये गलत है। नारी नमन योजना जो है हिमाचल प्रदेश का था।
ठीक है, तो यहाँ से नोट कर लीजिएगा। सवाल नंबर बयालीस पे चलते हैं। किस देश ने 750 बिलियन डॉलर के जलवायु परिवर्तन और स्वास्थ्य देखभाल के बिल पर हस्ताक्षर किया है? बिल्कुल USA is the correct answer, note कर लीजिएगा, USA is the correct answer, E is the right answer. सवाल नंबर चलते हैं 43 पे आंसर करेंगे। हाल ही में किस देश ने लीजन ऑफ मेरिट अवार्ड 2020 से प्रधानमंत्री को पुरस्कृत किया है? Legend legend of merit award 2020 से सम्मानित किया गया प्रधानमंत्री जी को। यह किस देश ने किया था? तो it's a B, America is the correct answer. America की सरकार के द्वारा ये दिया गया था। लीजन ऑफ मेरिट है ये, लीजन है ना, नॉट लीजेंड। तो ये जो है इनकी उत्कृष्ट सेवाओं और उपलब्धियों के लिए इनको ये सम्मानित किया है अमेरिका ने। निम्नलिखित में से कौन सुमेलित नहीं है? फसल और खाद्यान्न और विश्व में प्रथम उत्पादक देश। तो यहाँ पे ध्यान रखिएगा, चीनी जो है फसल ये ब्राजील से सबसे अधिक उत्पादन नहीं होता है, ब्राजील में होता है कॉफी। क्या होता है? कॉफी। बाकी चावल गेहूं चाइना से, ज्वार अमेरिका से और मूंगफली चीन से ही यहाँ पे सही उत्तर है। तो चीनी का जो है आपको बता दें कि सबसे ज़्यादा उत्पादन जो है अपना देश भारत करता है और भारत में सबसे ज़्यादा महाराष्ट्र करता है। सवाल नंबर 45, हाल ही में पाकिस्तान की पहली हिंदू महिला सिविल सेवक किसे नियुक्त किया गया है? बिल्कुल याद रखेंगे दोस्तों, ये है Sana Ramchandra Gulwani is the correct answer. ठीक है, सुमन कुमारी जो है पाकिस्तान की पहली हिंदू महिला बन गई थी जिन्हें सिविल जज के रूप में नियुक्त किया गया था और कामबार शहदादकोट के में रहने वाली हैं और ये अपने मुल्क में सेवा भी देती हैं। लेकिन हाल ही में पाकिस्तान में हिंदू महिला सिविल सेवक बनी है। जी हाँ, सिविल सेवा के लिए नियुक्त किया गया है सना रामचंद्र गुआनी को। सवाल नंबर 46, बंगाल की खाड़ी से उत्पन्न यास तूफान जिसने कि पश्चिम बंगाल, उड़ीसा और को प्रभावित किया, तो ये है दोस्तों याद रखेंगे ए ओमान। जी हाँ, नोट कर सकते हैं ए ओमान। सवाल नंबर चलते हैं 47 पे, आ, किस देश ने सूर्य के सदस्यों को, जी हाँ, सूर्य के सदस्यों को जानने के लिए कॉफो उपग्रह लॉन्च किया है? It's B चीन is the correct answer, note कर लीजिएगा दोस्तों यहाँ पे। सवाल नंबर चलते हैं 48 पे, हाल ही में हाल ही में वैज्ञानिकों ने किस देश में एक पारिस्थितिकी तंत्र द ट्रैपिंग जोन की खोज की है? सी उत्तर कर लीजिएगा दोस्तों, Maldives is the correct answer.
देखिए असुमेलित बोला जा रहा है, महोत्सव त्योहार है और संबंधित राज्यों से इसका उत्तर देना है। तो अंतर्राष्ट्रीय सेब महोत्सव यहाँ पे जम्मू कश्मीर लिखा गया है, जबकि अंतर्राष्ट्रीय सेब महोत्सव दोस्तों उत्तराखंड में मनाया जाता है। ठीक है, तो ये जो है उत्तर हमारा गलत हो गया, तो आंसर बी कर लीजिएगा। बाकी मारू महोत्सव राजस्थान से, नमस्ते ओरछा मध्य प्रदेश से, आम महोत्सव लखनऊ से संबंधित है। सवाल नंबर पचास, भारतीय सेना के प्रमुख मनोज पांडे को किस देश में आर्मी जनरल के मानद रैंक से सम्मानित किया गया? तो इनको सम्मानित किया गया दोस्तों डी नेपाल से। Is the correct answer. Manoj Pande को नेपाल में आर्मी जनरल के मानद रैंक से सम्मानित किया गया है। D is the correct answer. Nepal की राजधानी काठमांडू होती है, याद रखेंगे। ठीक है, और यहाँ के पीएम कौन है आप हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके अभी बताएं। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में इतना ही, और आज हमने देखे हैं ये पचास प्रश्न जो कि आपके परीक्षा के लिए एक्सपेक्टेड हैं। इसका पीडीएफ मैं आपको शेयर कर दूंगा टेलीग्राम पे, तो YT Education का टेलीग्राम भी आप लोग जल्द से जल्द ज्वाइन कर लें। जय हिंद।